हेलो बच्चों, how are you? Fine. चलिए start revision number 3, multiple choice question से स्टार्ट करते हैं। ओके बच्चों, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस तो स्टार्ट करते हैं। मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस, पहला क्वेश्चन ये है आपके सामने, इसमें लिखा है the side of an equilateral triangle is increasing at the rate of 2 centimetre per second, है ना। तो side of the triangle is increasing at the rate of two sec-, uh, 2 centimetre per second. मान लीजिए this is the equilateral triangle, है ना, और इसकी जो साइड है वो कितनी है, ए है। तो साइड और जो एरिया है वो कितना है, वो ए है, कैपिटल ए। नहीं आया समझ में? या फिर साइड को आप एक्स मान लो, साइड को क्या मान लो बताइए, एक्स मान लेते हैं, साइड इज एक्स। तो d x upon d t, d x upon d t is equal to 2 centimetre per second, है ना। Find the rate at which the area is increasing, at which area is increasing, area किस रेट से इंक्रीज हो रहा है, यानी कि d A upon d t की वैल्यू निकालनी है। आ गया कि नहीं आ गया? तो इक्वलेटर, तो बहुत ईजी बात है। सबसे पहले हम एरिया का फॉर्मूला लिखेंगे। एरिया का फॉर्मूला कितना होता है बोलो बच्चों, under root three upon four x square, side का स्क्वायर होता है ना। टाइम के रेस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करिए तभी तो डी अपॉन डी टी निकलेगा। D A upon D T is equal to under root three upon four और two x d x upon d t, यही तो निकलेगा, इसलिए टू टाइम्स कट जाएगा। तो कितना आंसर आ जाएगा बताइए, under root three upon two बचेगा, एक्स बचेगा और d x upon d t बचेगा। लेकिन d x upon d t वो हमें पता है, d x upon d t कितना था, वो 2 था, तो यानी कि इसको हटा के आप 2 लिख दीजिए, तो इससे ये कट जाएगा। तो d A upon d t की वैल्यू कितनी आ गई बोलिए, हमारे पास d A upon d t आ जाएगा बच्चों कितना, अंडर रूट थ्री, है ना, एक्स। लेकिन एक्स के प्लेस पर हमें साइड दे रखी थी, साइड कितनी दे रखी थी बोलो, व्हेन एक्स कितना, 10 सेंटीमीटर, तो यहाँ पर 10 लिख देंगे तो ये टेन रूट थ्री हो जाएगा, है ना, ten root three, ten root three, that is this is the final answer. आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Absolute maximum value of y is equal to x cube minus three x plus two in interval this. तो आपको दिख रहा है ये क्लोज इंटरवल है, क्लोज इंटरवल होता है ना किस तरह से, टू जीरो से लेके 2 तक, इस टाइप का इंटरवल है ये। आ गया कि नहीं आ गया? तो मैक्सिमम वैल्यू निकालनी है, निकाली। सबसे पहले डी वाई बाई डी एक्स निकालना पड़ेगा। D Y upon D x निकालेंगे कितना आ जाएगा बताइए, थ्री एक्स स्क्वायर और जी माइनस का 3। आ गया कि नहीं आ गया? तो अब निकाल लीजिए D Y upon D, zero पर निकालिए, है ना। और क्रिटिकल पॉइंट कैसे निकलेंगे, इसमें से 3 को कॉमन लीजिए, ये कितना निकलेगा एक्स स्क्वायर और ये माइनस वन। क्रिटिकल पॉइंट निकालने के लिए क्या करेंगे, d y upon d x is equal to 0, this implies that 3 X square minus one is equal to zero, this implies that three x plus one x minus one is equal to zero, this implies that x is equal to one और माइनस वन। यही तो निकलेगा। तो वन पे और माइनस वन पे इनके पॉइंट्स की वैल्यू निकाल लीजिए, कितनी निकलेगी बता दीजिए। तो निकालिए फटाफट से। माइनस तो माइनस वन तो इसमें लाई नहीं करता, जीरो से टू तक बोला था, तो minus minus one does not belongs to किसमें, जीरो से लेके टू पे। तो यानी कि आपके पास जो एक्स की वैल्यूज़ होंगी वो एक तो ज़ीरो होगी, एक वन होगी और एक टू होगी। तो आप निकालते जाइए फटाफट से। एफ वन, एफ वन कैसे निकलेगा बताइए। यहाँ पर एक्स के प्लेस पर वन लिख दो तो ये कितना हो जाएगा, one minus three plus two that is zero, है ना, टू। और एफ टू कितना निकलेगा बोलो बच्चों, एफ ज़ीरो के बाद एफ वन निकाल लो। चलो आपने एफ ज़ीरो नहीं निकाला है अभी, एफ ज़ीरो निकालो। एफ ज़ीरो निकालेंगे तो ये पूरा ज़ीरो हो जाएगा, केवल टू रह जाएगा, है ना। अब क्या रह गया, एफ टू निकालो। एफ टू निकालेंगे कितना आएगा, टू का क्यूब एट माइनस टू लिख देंगे सिक्स और ये प्लस का टू, तो कितने हो गए ये बताइए, आठ और दो दस, चार आ गया। तो मैक्सिमम वैल्यू कितनी निकल के आ गई, मैक्सिमम पूछी थी ना, तो मैक्सिमम फोर निकलेगी, क्योंकि ये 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 मैक्सिमम वैल्यू is four. नहीं आया समझ में। आगे बढ़ते हैं आगे वाले क्वेश्चन की तरफ। चलिए आ जाइए फटाफट से। Let f from R to R defined by f x equal to two x plus cos x, then f has a maximum at x equal to zero, minimum at x equal to thirty five, increasing decreasing क्या है ये। तो आपको ध्यान होगा जो क्वेश्चन मैंने एक बार टेस्ट में दिया था, किस किस को याद है ये क्वेश्चन टेस्ट में दिया था, और I think ये सबने गलत किया था, किया था कि नहीं किया था, इंक्रीजिंग डिक्रीजिंग का क्वेश्चन था। तो एफ डैश एक्स की वैल्यू बताइए कितना निकलेगा, टू माइनस साइन एक्स। और मैंने आपसे बोला था कि साइन एक्स की वैल्यू हमेशा माइनस वन और प्लस वन के बीच में होती है, होती है कि नहीं होती है। अगर ये वैल्यू नेगेटिव हुई तो, तो यहाँ पे माइनस लिखने से ये पहले माइनस लगा हुआ है, प्लस का आंसर आएगा, आएगा कि नहीं आएगा। लेकिन अगर एक्स की वैल्यू पॉजिटिव हुई तो भी मैक्सिमम वन हो सकती है, मैक्सिमम वन हो सकती है, वन से आगे तो जा ही नहीं सकती। तो अगर ये वन भी हो गई तब भी टू माइनस वन वन बचेगा, यानी कि प्लस का ही आंसर बचेगा, यानी कि एफ डैश एक्स कभी नेगेटिव आ ही नहीं सकता। एफ डैश एक्स यानी कि रेट ऑफ चेंज कभी नेगेटिव नहीं होगा, तो पक्का ये क्या कर रहा होगा बताइए, इंक्रीज कर रहा होगा। आगे आ जाइए, आगे बढ़ते हैं। Points on the curve y is equal to x square at which the y coordinate is changing six times as fast as the x coordinate. यानी कि इसने ये बोला हुआ है हमसे, क्या बोला है बताइए बच्चों, इसने हमसे ये बोला हुआ है कि y coordinate is changing six times, यानी कि d y upon d t, Is equal to six times of x coordinate यानी कि d x upon d t ये दिया हुआ है। और वाई की वैल्यू कितनी दी है बोलो, एक्स स्क्वायर दी है। तो डिफ्रेंशिएट करना जरा, तो ये हो जाएगा d y upon d t is equal to two x और d x upon d t, यही तो होगा, यही तो होगा। तो d y upon d t को हटा के मैं क्या लिख सकता हूँ, ये वैल्यू लिख सकता हूँ, क्या लिख सकता हूँ बताइए, क्या लिख सकता हूँ बताइए, यहाँ पर लिख सकता हूँ मैं सिक्स और d x upon d t, है ना। और ये कितना हो गया two x d x upon d t, d x upon d t cancel हो जाएगा, इसकी वैल्यू कितनी आ जाएगी थ्री। और जब x equal to three put कर देंगे इस पूरे के पूरे कर्व की इक्वेशन में, तो y is equal to कितना हो जाएगा ट्वेंटी सेवन, तो three comma twenty seven, three comma three का क्यूब नहीं करेंगे बेटा, स्क्वायर करेंगे, स्क्वायर है ना वो, नहीं आया समझ में, स्क्वायर ही तो करोगे बोलो यार। तो y is equal to three का स्क्वायर करेंगे तो थ्री का स्क्वायर नाइन होता है, तो that is three और y is equal to nine, three comma nine, that is option C. Next question आपके सामने ये है, तो इसमें लिखा हुआ है y is equal to this, then y क्या है, मैक्सिमम मिनिमम क्या है, पहले आप निकाल लो फिर चेक कर लेना, ऑप्शन पर टिक मार देना, ठीक है कि नहीं, ठीक है। तो हमने सबसे पहले क्या निकाला, इसका d y upon d x निकाला, ये हो जाएगा three x square plus two x plus one, आ गया कि नहीं आ गया। फॉर मैक्सिमम और मिनिमम वैल्यू के लिए हम क्या करते हैं, d y upon d x को जीरो लिखते हैं, तो यानी कि three x square plus two x plus one is equal to zero लिखेंगे। नहीं आया समझ में, इसका मिडिल टर्म स्प्लिट करिए, इसका मिडिल टर्म स्प्लिट आपसे हो पा रहा है, करके देखना जरा। B square minus four A C निकालो, b square minus four A c की वैल्यू निकाली, बी का स्क्वायर कितना हुआ four minus four into a into c, ये जो आ जाएगा four minus twelve, negative answer आ रहा है, not real, not real, ये रियल नहीं आ रहा, इसका मतलब has neither maxima nor minima, इसकी मैक्सिमम मिनिमम वैल्यू निकलेगी ही नहीं क्योंकि इसका कोई क्रिटिकल पॉइंट है ही नहीं है। नेक्स्ट आते हैं बच्चों, the interval in which the function this is decreasing. Decreasing का इंटरवल निकालना है, निकाल लीजिए। एफ डैश एक्स बताइए सबसे पहले, एफ डैश एक्स कैसे निकालेंगे आप, एफ डैश एक्स कैसे निकालेंगे बताइए, एफ डैश एक्स कैसे निकलेगा, ये हो जाएगा सिक्स एक्स स्क्वायर प्लस का एटीन एक्स और प्लस का ट्वेल्व। देखिए सिक्स एक्स स्क्वायर ऊपर वाले में एटीन एक्स और प्लस का ट्वेल्व, इसमें से हम ट्वेल्व को सिक्स को कॉमन ले सकते हैं, सिक्स को कॉमन ले लेंगे कितना बचेगा x square plus three x और प्लस का टू। तो f dash x is equal to six, इसका मिडिल टर्म स्प्लिट कर दो, x plus one x plus two, x plus one और एक्स प्लस टू, यही तो आ गया, यही तो आ गया। तो क्रिटिकल पॉइंट कैसे निकलेंगे, क्रिटिकल पॉइंट निकालने के लिए एफ डैश एक्स को जीरो लिखते थे, तो यहाँ से एक्स की वैल्यू कितनी निकलेंगे बताइए बच्चों, एक माइनस का वन और एक माइनस का टू, तो नंबर लाइन के कितने टुकड़े हो जाएंगे, माइनस इन्फानाइट से प्लस इन्फानाइट, एक यहाँ पे माइनस का वन है और यहाँ पे माइनस का टू है, एक इधर एक इधर और एक इधर। तो इन इंटरवल में आप अपना टेबल बना के देख लो, है ना, टेबल बना के देख लो, या फिर यहाँ से भी देख सकते हैं, प्लस माइनस प्लस, है ना। तो डिक्रीजिंग का पूछा है, ये आएगा माइनस टू से माइनस वन, this one. आ गया कि नहीं आ गया बताइए, बोलते जाओ बेटा, आ गया कि नहीं आ गया। आगे बढ़ते हैं आगे वाले क्वेश्चन की तरफ। सबको समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है? सबको समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है? तो आगे वाला कैसे देखेंगे, आ जाइए जरा। आगे वाला है हमारे पास integration of f x d x equal to g x plus c. आपको अच्छे से पता है एफ एक्स का इंटीग्रेशन करके जी एक्स आ रहा है, तो पक्का जी एक्स को डिफ्रेंशिएट करके एफ एक्स आएगा, यानी कि differentiation of g x is equal to f x, differentiation of g x is equal to f x. आ गया कि नहीं आ गया? नेक्स्ट ये वाला क्वेश्चन करना है, अच्छा क्वेश्चन है। आप सबसे पहले इस क्वेश्चन की फॉर्म चेंज कर दो, आप इसे ऐसे लिख सकते हैं ई रेस पावर एक्स और one upon e raise power x d x. तो सॉल्व करके क्या बन जाएगा ये बताइए। हमारे पास, हमारे पास आ जाएगा e raise power two x plus one upon e की पावर एक्स होगा, उधर ऊपर भेज दो। आ गया कि नहीं आ गया? अब आप इसमें ई रेस पावर एक्स को एक मिनट के लिए टी मानिए, तो e raise power x d x is equal to कितना हो जाएगा, डी टी हो जाएगा। तो इसका मतलब कितना हो गया, d t upon t square plus one, यानी कि tan inverse t, tan inverse t. तो ये कितना हो जाएगा बोलिए, टेन इनवर्स टी का मतलब e raise power x plus c. आगे सबको समझ में, पक्का सबको समझ में आता जा रहा है कि नहीं आता जा रहा है? हैंड रेज किया करिए, फटाफट से बोला करिए। देखिए ये क्वेश्चन मैं करा चुका हूँ, डेफिनेट इंटीग्रेशन का एक प्रॉपर्टी बताई थी मैंने आपको, जब जीरो से ए होता है तो ए माइनस एक्स लिख सकते हैं, है ना। आप इसको तो नंबर वन डाल के छोड़ दो, मान लीजिए this is आई है आपका, है ना। अपर लिमिट माइनस एक्स का फॉर्मूला लगाएँगे ना तो क्या बन जाएगा, जीरो से a upper limit minus x करो, अंडर रूट के अंदर ए माइनस एक्स, और जे कितना हो जाएगा अंडर रूट के अंदर ए माइनस एक्स, और जे कितना हो जाएगा ए माइनस एक्स लिखेंगे तो केवल एक्स रह जाएगा, है ना। अब आप इन दोनों को ऐड कर दीजिए, एडिंग फर्स्ट एंड सेकंड, दोनों को ऐड कर देंगे तो बच्चों बताइए, प्लीज बता दीजिए जल्दी से यहाँ पर कितना आ जाएगा, टू आई, और इन दोनों को ऐड करेंगे तो आप ऐड कर लेना, ऐड कर लेना, ऐड करके यहाँ पर वन आ जाएगा। इंटीग्रेशन जीरो से लेके a one d x one आ जाएगा, इसका इंटीग्रेशन एक्स आएगा, और एक्स पर जब लिमिट लगाएँगे तो ए माइनस जीरो आ जाएगी, तो I is equal to कितना आ जाएगा, ए अपॉन टू। आ गया कि नहीं आ गया बताइए। इजी क्वेश्चन है, सब करा रखा हूं मैं, है ना। इस क्वेश्चन का आंसर तो आप डायरेक्ट जीरो मार सकते हैं, बताइए क्यों। माइनस ए से प्लस ए लिमिट है, माइनस ए से प्लस ए लिमिट है, और जो ऑड फंक्शन है, ऑड फंक्शन है तो कितना आंसर आएगा, जीरो। आगे बढ़ते हैं, इसका आंसर देखिए जरा, इसका आंसर कैसे देखेंगे, area lying in the first quadrant bounded by the circle this and the lines this and this, है ना। मैं आपको बना के दिखा रहा हूँ। मान लीजिए this is the coordinate axis, है ना, और दिस इज द सर्कल। सबको समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा बताइए? सर्कल बन गया, कोऑर्डिनेट एक्सिस बन गया। अब क्या कह रहा था, ये x square plus y square is equal to four है, तो हम इसे लिख सकते हैं x square plus y square और टू का स्क्वायर। तो मतलब इसकी रेडियस कितनी हो गई, टू। तो इस पॉइंट के कोऑर्डिनेट कितने हुए, टू कॉमा जीरो। आ गया कि नहीं आ गया? सब बताते जाइए फटाफट से, ये हो गया कि नहीं हो गए? ये सबसे पहली बात फर्स्ट क्वाड्रेंट की बात कर रहा है और सर्कल की बात कर रहा है, और एक्स इक्वल टू जीरो का मतलब वाई एक्सिस की बात कर रहा है, ये लाइन होनी चाहिए ये वाली, है ना, वाई एक्सिस। और x equal to two, x equal to two कहाँ पे होता है बोलो, एक्स इक्वल टू टू कहाँ पे होता है? एक्स इक्वल टू ये एक लाइन होती है, x is equal to two यहीं से तो जाएगी, क्योंकि यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस टू था, ये डिस्टेंस टू था तो एक्स इक्वल टू यही तो हुआ। तो फर्स्ट क्वाड्रेंट में यानी कि आपको इस वाले पार्ट का एरिया निकालना है। नहीं आया समझ में? तो एक तरह से देखे तो one upon four pi r square हो गया। एमसीक्यू में तो तरीका लगा सकते हैं आप, उसे क्या पता हमने जो सॉल्व किया था तो वो बाउंड्री रीजन का मेथड लगाया था कि one upon four pi r square, tenth class का फॉर्मूला लगाया था, नाइन्थ क्लास का। आ गया कि नहीं आ गया? तो इसका आप आंसर मार सकते हैं। आ गया कि नहीं आ गया? और स्टेप बनानी है तो स्टेप बना लेना ऐसे करके, और जीरो से लेके ये टू तक की लिमिट लगाना, जीरो से लेके टू तक की लिमिट लगाना, वाई डी एक्स लिखेंगे तो जीरो से लेके टू, वाई का मतलब इसमें से वाई की वैल्यू बताओ कितनी निकली, अंडर रूट के अंदर फोर माइनस एक्स स्क्वायर और ये डी एक्स। सॉल्व कर लेना, हमारा आंसर आ जाएगा। नहीं आया समझ में? बोलो बोलो बेटा, पक्का समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है? पक्का समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है? बोल दीजिए, बोल दीजिए, बोल दीजिए, सबको आता जा रहा है, निकाल लेंगे सारे बच्चे, अच्छे बच्चे हैं हमारे। ये क्वेश्चन मैं आपके लिए छोड़ रहा हूँ, इसको आप अपने आप निकालना, ठीक है ना। उसी टाइप से है, क्या है हमारे पास बताइए, इसको सॉल्व कैसे करेंगे, हिंट दे दूँ क्या? Y square equal to four x, ये इस टाइप से एक पैराबोला है, है ना, पैराबोला है कि नहीं है? वाई एक्सिस, ये वाई एक्सिस हो गया, and the line y is equal to three, y is equal to three कहाँ पे होती है, वाई इक्वल टू थ्री कहाँ पे होती है, ऐसे करके होती है, है ना। तो ये आ रहा होगा ये वाला पार्ट, यहाँ पे स्टेप बना लेना ऐसे करके, एक्स डी वाई लिख देना, एक्स डी वाई, और जीरो से लेके थ्री तक की लिमिट लग जाएगी, ठीक है ना। सॉल्व कर लेना, आंसर आ जाएगा। आ गया कि नहीं आ गया? इसके आगे स्टार्ट होते हैं आपके केस स्टडी क्वेश्चंस। क्या स्टार्ट हो रहा है बताइए बच्चों? केस स्टडी क्वेश्चन स्टार्ट हो रहे हैं, तो ध्यान से देखेंगे इन सारे सारे केस स्टडी क्वेश्चंस को, most important case study questions होते हैं जी। आ गया कि नहीं आ गया बताइए, बोलो। तो इसमें ये लिखा हुआ है, क्या लिखा है बताइए? रीड द फॉलोइंग पैसेज, मतलब इसको पढ़ना है, उसके क्वेश्चंस के आंसर देने हैं। तो मतलब ये कुछ नहीं है, केवल यहाँ से पढ़ना आपका स्टार्ट होगा, यहाँ से क्वेश्चन आपका स्टार्ट होता है। आर्किटेक्ट डिजाइन अ बिल्डिंग, अच्छा है आप, चलिए केस स्टडी स्टार्ट करते हैं। केस स्टडी क्वेश्चन है आपका, ये सारे के सारे केस स्टडी क्वेश्चंस मैं आपके लिए लेके आया हूँ, जरा केस स्टडी क्वेश्चंस देखिए सारे। Okay, read the following passage, answer the questions given below. इनके आंसर्स देने हैं, तो मतलब ये आपके काम की बात नहीं है, आपके काम की बात यहाँ से आगे स्टार्ट होती है। An architect design a building for a multinational company. Okay, तो the floor consist of rectangular region with semi circular ends having perimeter of 20 metre as shown here. मतलब इसका जो पेरीमीटर है वो 200 मीटर का है। समझ में आ गया कि नहीं आ गया? पेरीमीटर कितना है? 200 मीटर, यानी कि ये पूरा की पूरा ये 200 मीटर है। बात समझ में आ रही है कि नहीं आ रही है बताइए? ये पूरा की पूरा कितना है बोलो बच्चों? 200 मीटर। समझ में आ गया? ये 200 मीटर है। चलिए, और बिल्डिंग की शेप ये है, लेकिन हमें तो इसके फ्लोर से मतलब है बस। ये इसका टॉप हो गया तो फ्लोर भी ऐसे ही होगा। आ गया कि नहीं आ गया? ये दो रेक्टेंगल हैं, रेक्टेंगल है जी, दो सेमी सर्कल बने हुए हैं इसमें, एक जी वाला और एक जी वाला। आ गया कि नहीं आ गया? तो अब ये आपसे क्या देख लीजिए, फिगर से ही आपको दिखाई दे रहा है, बीच का जो एरिया है रेक्टेंगल वाला उसको इसने ए माना है, है ना, और ब्रेथ को इसने वाई माना है। तो मतलब एक तरह से सेमी सर्कल का डायमीटर वाई हुआ तो रेडियस कितनी हो गई, वाई अपॉन टू, और इसकी जो लेंथ है इसको इसने एक्स माना है। समझ में आ गया कि नहीं आ गया? बस इतना याद रखिए, बस हो जाएगा आपका क्वेश्चन। आगे चलते हैं। तो आगे था, if x and y represent the length and breadth of the rectangular region, then find the relation between the variables. X में और वाई में क्या रिलेशन है, मतलब एक्स वाई का आपको रिलेशन निकालना है, है ना। तो रिलेशन हम कैसे निकालेंगे, ठीक है ना, रिलेशन कैसे निकालेंगे देखिए जरा। रिलेशन पहले पार्ट का आंसर करता हूँ, पहले पार्ट का इसने पेरीमीटर कितना दिया था आपको, 200 मीटर। पेरीमीटर 200 मीटर था, है ना, 200 मीटर, 200 मीटर का पेरीमीटर है। तो मतलब ये वाला एक्स और ये सेमी सर्कल, ये वाले एक्स और फिर ये वाला सेमी सर्कल की सर्कमफ्रेंस सब मिला के तो 200 होगा। तो यानी कि कितना लिखेंगे बताइए, टू एक्स हो जाएगा प्लस, प्लस कितना, टू पाई आर हो गया ना। वैसे तो पाई आर होता है, लेकिन दो सेमी सर्कल हैं तो टू पाई आर हो गया, या ऐसे ही और लोग आधा आधा दो मिला के एक बन गया, है ना। ये 200 मीटर का हो गया। तो two x plus two pi R का मतलब रेडियस, रेडियस कितनी थी y upon two is equal to कितना 200। ये टू से ये टू कैंसिल हो गया, आ गया कि नहीं आ गया? तो ये कितना बनेगा बोलिए, ये बचेगा two x plus pi y is equal to two hundred. This is equation number 1 और दिस इज द रिलेशन। सारे बच्चे ध्यान से सुना करिए। फर्स्ट पार्ट में उसने केवल रिलेशन पूछा था, find the relation between the variables, मतलब एक्स और वाई में क्या रिलेशन है, मतलब एक्स वाई की फॉर्म में एक इक्वेशन बना के लिख दो। तो ये हमारा फर्स्ट पार्ट खत्म हो गया। फर्स्ट पार्ट में इतना ही करना है बस। अब सेकंड पार्ट यहाँ से आगे स्टार्ट होता है।
सेकंड पार्ट यहाँ से आगे स्टार्ट होगा। तो सेकंड पार्ट में इसने पूछा है find the area of the rectangular region A expressed as a function of x. तो मतलब जो ए वाला पार्ट है, यानी कि ये जो बीच वाला पार्ट है ना, ये वाला पार्ट, इस वाले पार्ट का एरिया पूछ रहा है, और उसका आप एक्स की फॉर्म में एक बना दीजिए, एरिया लिख दीजिए, एक्स के टर्म्स में लिखा होना चाहिए। किसकी फॉर्म में लिखा होना चाहिए? एक्स की फॉर्म में। तो लिखिए फटाफट। एरिया कैसे निकालेंगे? एरिया कैसे निकालेंगे? एरिया तो लेंथ इंटू ब्रेथ होगा, लेकिन वाई की वैल्यू लिख दो यहाँ से अब, एक्स इंटू वाई की वैल्यू कितनी है बोलो, यहाँ से वाई की वैल्यू निकालो। फर्स्ट इक्वेशन में से कितनी निकलेगी? Two hundred minus two x upon pi, यही तो निकलेगी, यही निकलेगी ना। तो फिर एरिया कितना हो गया बताइए। ऊपर से आप टू को कॉमन ले लो, पाई को बाहर निकाल दो, और ये वाला एक्स है इसका अंदर मल्टीप्लाई कर दो, तो ये हो जाएगा माइनस का एक्स स्क्वायर और प्लस का टू को कॉमन ले लेना तो हंड्रेड एक्स हो जाएगा। नहीं आया समझ में? अरे बोलो बेटा, कितना, कितना आ गया बता दीजिए, कितना आ गया आपके पास? टू अपॉन पाई और माइनस एक्स स्क्वायर प्लस का हंड्रेड एक्स आ गया कि नहीं आ गया? अब यहाँ से आगे देखिए ज़रा, अब यहाँ से आगे इसने क्या पूछा था आपसे, यहाँ से आगे क्या पूछा था? ये तो सेकंड पार्ट तो फिनिश हो गया, सेकंड पार्ट में तो इतना ही पूछा था इसने, एक्स की फॉर्म में लिखिए। और थर्ड पार्ट स्टार्ट हो रहा है, find the maximum value of area, इसकी मैक्सिमम वैल्यू कितनी होगी। तो सबसे पहले आप क्या करेंगे बताइए, सबसे पहले क्या करेंगे, इसको डिफ्रेंशिएट करना पड़ेगा, डी अपॉन डी एक्स निकालना पड़ेगा ना, तभी तो मैक्सिमम मिनिमम करते हैं। मैक्सिमम मिनिमम कैसे निकालते हैं? अब तो आपका जैसे हम पहले करते थे, ये फंक्शन बन गया एक्स की फॉर्म में, उसको जैसे करते हैं वैसे करते जाओ। कैसे करेंगे बोलो, टू अपॉन पाई को यहाँ लिखो, माइनस का टू एक्स हो गया और प्लस का हंड्रेड हो गया। फॉर मैक्सिमम और मिनिमम वैल्यूज़, फॉर मैक्सिमम और मिनिमम वैल्यूज़ के लिए d x, d A upon d x को जीरो लिखेंगे, तो this implies that two upon pi minus two x plus one hundred is equal to zero, zero आ गया कि नहीं आ गया? जीरो लिखेंगे तो कितना आ जाएगा, एक्स इज इक्वल टू कितना आ जाएगा बताइए, फिफ्टी। एक्स इक्वल टू कितना आ गया, fifty. X equal to fifty जब होगा तब इसका एरिया या तो मैक्सिमम होगा या मिनिमम होगा। अब मैक्सिमम है या मिनिमम, अब ये कैसे पता चलेगा, इसका डबल डिफरेंशिएशन करो। तो अब इसके लिए d square A upon d x square निकालना पड़ेगा, तो कितना निकलेगा, टू अपॉन पाई तो हमारे पास है ही है, इसको ज़रा डिफ्रेंशिएट करेंगे तो माइनस टू बचेगा ना, तो इसका तो नेगेटिव वैल्यू आ रही है ना, नेगेटिव वैल्यू आ रही है ना, ये एक्स इक्वल टू फिफ्टी लिखने से नेगेटिव वैल्यू आएगी ना, नेगेटिव वैल्यू आएगी ना, तो इसका मतलब area is maximum when x equal to fifty. आ गया कि नहीं आ गया? तो एक्स की मैक्सिमम वैल्यू पूछी थी, लेकिन इसने एरिया पूछा है, फाइंड the maximum area. तो एरिया कितना था हमारा, एरिया का हमने क्या फॉर्मूला लिखा था, एरिया हमारा ये है, ये तो एरिया है, यानी कि टू अपॉन पाई माइनस का एक्स स्क्वायर और प्लस का हंड्रेड एक्स, है ना। तो इसमें एक्स के प्लेस पर लिख दो फिफ्टी, एक्स के प्लेस पर फिफ्टी लिख दो तो कितना आ जाएगा टू अपॉन पाई, एक्स के प्लेस पर फिफ्टी लिख देंगे तो माइनस फिफ्टी का स्क्वायर कितना होता है, कितना होता है बोलो, पचास का स्क्वायर, और ये पचास लिख देंगे तो ये कितना हो जाएगा, पचास लिख देंगे तो कितना हो जाएगा बताओ, ऐसे आएगा, बोलो यार, अरे समझ में नहीं आया, आ रहा है कि नहीं आ रहा है बताइए। तो निकाल के इसमें से वैल्यू पुट कर दो, बस आपका आंसर आ जाएगा, है ना। Find the maximum value of area, area की वैल्यू निकाल दीजिए, इसमें एक्स के प्लेस से वैल्यू पुट करने से हमारा एरिया आ जाएगा। एरिया हमने कितना निकाला था, दिस इज द एरिया, यहाँ पर एक्स के प्लेस से फिफ्टी लिख दीजिए, तो फिफ्टी का स्क्वायर कितना हुआ फिफ्टी, तो जीरो लगा दी, फिफ्टी लिख देंगे तो, तो सॉल्व कर लीजिए इसको, ये हो जाएगा टू अपॉन पाई और ये कितने ढाई हज़ार ही बचेंगे। दिस इज द आंसर. आ गया कि नहीं आ गया बताइए। आगे बढ़ते हैं आगे वाले क्वेश्चन की तरफ। आगे वाला क्वेश्चन देखते हैं सारे बच्चे, सॉरी इसका एक पार्ट था और वाला, सॉरी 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 इसका एक और वाला पोर्शन और था, ये रहा। The CEO of the multinational company is interested in maximising the area of the whole floor. अब सीईओ चाहता है भाई रेक्टेंगल से क्या करेगा, पूरे के पूरे फ्लोर का एरिया निकाल, including the semi circular ends. तो find the value of x for this to happen. मतलब अब पूरे सेमी सर्कल्स को मिला के पूरा के पूरे फ्लोर का जो एरिया होगा उसमें से उसको मैक्सिमाइज करने के लिए एक्स की कितनी वैल्यू होनी चाहिए। तो अब ये और वाला पार्ट है, है ना, इसमें एरिया कैसे निकलेगा, पहले तो आप पूरे रेक्टेंगल का निकालो। अब रेक्टेंगल का एरिया कितना था बताओ, रेक्टेंगल तो हम ऊपर से निकाल चुके हैं ना, रेक्टेंगल का एरिया तो हम निकाल चुके हैं, ये रहा two upon pi minus x square plus hundred x, है ना। इसमें दो सेमी सर्कुलर एंड और प्लस कर दो, तो एक तरह से ये मान लो दो सेमी सर्कल मिला के एक बड़ा सर्कल बन गया। सर्कल का एरिया कितना होगा, pi r square, pi r square, r का मतलब वाई अपॉन टू का स्क्वायर, यही तो हो गया। तो ये हो जाएगा two upon pi minus x square, ये हंड्रेड एक्स, और ये हो जाएगा पाई अपॉन फोर लिख दो और वाई का स्क्वायर कर दो, और वाई की वैल्यू हमें पता है, वाई का स्क्वायर करेंगे ना, वाई की वैल्यू हमें पता थी, कितनी थी वाई की वैल्यू बोलो बच्चों, वाई हमने कहाँ निकाला था, एक्स वाई का रिलेशन जीरा, वाई की वैल्यू ये है, कितनी है बताओ, two hundred minus two x upon pi, two hundred minus two x upon pi, two hundred minus two x upon pi, Two hundred minus two x upon pi का होल स्क्वायर। नहीं आया समझ में? तो अब ये एक्स की फॉर्म में बन गया है, इसको अब आराम से निकाल लेना आप, डबल डिफरेंशियल करके निकाल लो, नहीं निकाल लोगे, ये आपके लिए छोड़ दिया। अब वापस आते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। बहुत अच्छा क्वेश्चन है बच्चों ये वाला, वेरी अच्छा क्वेश्चन है, वेरी नाइस क्वेश्चन। सबको समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है, है ना? इसमें लिखा है an owner of car rental company have determined if they charge customers rupees X per day to rent a car where X की वैल्यू 50 और 200 के बीच में है। आ गया कि नहीं आ गया बताइए, बोलो, आ गया कि नहीं आ गया बता दीजिए सबको। आ गया पक्का, बोल दो बेटा, है ना? तो अब देखिए जरा, तो then number of car N, मतलब नंबर ऑफ कार को उसने एन मान लिया है, और एक दिन का किराया कितना लगाएगा वो एक्स रुपए है, लेकिन एक्स की वैल्यू 50 और 200 के बीच में रखेगा, वो कुछ भी रख ले। आ गया कि नहीं आ गया? They rent per day can be shown by the linear function N x equal to thousand x minus five x. नहीं आया समझ में? अरे बोलो, नंबर ऑफ कार कैसे निकालेंगे ना? हमारी, अरे हमारी कार कितनी किराए पर उठेंगी, कितने लोग हमारी कार को किराए पर लेके जाएँगे, ये डिपेंड करता है हमने कितना किराया रखा हुआ है। ज़्यादा किराया रखेंगे तो लोग कम लेंगे, और कम किराया होगा तो ज़्यादा लोग हमारी कार को लेके जा पाएँगे किराए के लिए, हाँ ज़्यादा प्रॉफिट होगा। तो उसने ये बोला है कि number of car depends upon X, यानी कि एक्स का मतलब आपका चार्ज कितना था पर डे का, है ना, ये एक्स, और वो एक्स की वैल्यू 50 और 200 के बीच में है, ठीक है नहीं ठीक है। If they charge rupees fifty और लेस, अगर वो पचास रुपये या पचास रुपये से कम का किराया रखेंगे, ऑल their cars rent पर चली जाएँगे, rent all their cars. If they charge rupees two hundred और मोर, अगर वो दो सौ या दो सौ से ज़्यादा का चार्ज पर डे रखेंगे तो क्या होगा, they will not rent any car, किसी भी कार को किराए पर नहीं उठा पाएँगे, कोई भी कार किराए पर नहीं जाएगी, सबकी सब खड़ी रहेंगी। आ गया कि नहीं आ गया? तो अब इस इंफॉर्मेशन को दिमाग में रखिए और इन क्वेश्चंस के आंसर दीजिए। सबसे पहला क्वेश्चन है, if R X denote the revenue, revenue का मतलब होता है आपकी कमाई, आ गया कि नहीं आ गया, राजस्व। If R X denotes the revenue, find the value of X at which R X has maximum value. आ गया कि नहीं आ गया? अगर रेवेन्यू को हम आर एक्स मान लेंगे तो एक्स की वैल्यू कितनी होनी चाहिए जिससे कि आर एक्स मैक्सिमम हो जाए। आ गया कि नहीं आ गया? तो इसके लिए आप एक काम करिए, क्या काम करेंगे बताइए, एक एक पार्ट का आंसर एक एक करके निकालते हैं। पहला पार्ट, तो इसमें एक्स क्या है बताइए, प्राइस पर डे। एक्स क्या चीज़ है, price of car per day, price of car per day है। आ गया कि नहीं आ गया? अरे बोलो। और एन क्या चीज़ है, एन है नंबर ऑफ कार्स। जितने एक्स की वैल्यू होगी, जितने ज़्यादा कार का प्राइस होगा उतनी ज़्यादा कार किराए पर उठेंगी। आ गया कि नहीं आ गया? तो आर एक्स यानी कि रेवेन्यू हमें कितना मिलेगा, फिर रेवेन्यू कितना मिलेगा बताइए, एन एक्स ही तो मिलेगा।
अरे एक कार का एक दिन का किराया एक्स रुपए और आपने एन कार उधार दे रखी है, तो एन एक्स ही तो हो जाएगा। आप इसमें एन की वैल्यू पुट कर दो, आप एन की वैल्यू क्वेश्चन में दे रखी है, कितनी एन की वैल्यू है, ये रही thousand minus five x, thousand minus five x, इसमें मल्टीप्लाई कर देंगे क्या का बता दीजिए, एक्स का। तो इसमें से फाइव को तो बाहर निकाल दो, या चाहो तो मत निकालो, छोड़ो, सीधा सीधा मल्टीप्लाई कर दो, कितना हो जाएगा वन थाउजेंड एक्स और माइनस का फाइव एक्स स्क्वायर। आ गया कि नहीं आ गया बताइए, अरे बोलो। तो थाउजेंड एक्स माइनस का फाइव एक्स स्क्वायर, जी क्या आ गया बता दीजिए, रेवेन्यू आ गया। अब ये पूछ क्या रहा था आपसे, इसने पूछा था कि find the value of x, revenue is maximum, मतलब एक्स की मैक्सिमम वैल्यू होनी चाहिए जिससे एक्स की वैल्यू क्या होगी जिससे कि ये आर एक्स मैक्सिमम हो जाए। तो निकालो, बहुत इजी बात है, आर डैश एक्स निकालो फिर, आर डैश एक्स कैसे निकलेगा, डिफ्रेंशिएट कर दो इसको, ये कितना हो जाएगा वन थाउजेंड माइनस का टेन एक्स, यही तो हो गया। अब मैक्सिमम रेवेन्यू के लिए, for maximum revenue, maximum revenue के लिए R dash x is equal to zero लिखेंगे, तो one thousand minus ten x is equal to zero लिखेंगे, जीरो। तो this implies that x की वैल्यू कितनी आ जाएगी बोलिए, हंड्रेड आ जाएगी। सबको समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है? एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी बताइए, हंड्रेड आ जाएगी। अब चेक कर लीजिए इस पर रेवेन्यू मैक्सिमम है कि नहीं है, डबल डैश एक्स निकाल के, डबल डैश एक्स निकालो, डबल डैश एक्स कर देंगे, इसका तो माइनस टेन आ जाएगा, माइनस टेन, यानी कि R R double dash x, x का मतलब हंड्रेड लिखने से माइनस टेन आंसर आएगा, नेगेटिव आएगा, यानी कि रेवेन्यू इज मैक्सिमम। नहीं आया समझ में, पहला पार्ट खत्म। कोई जबरदस्ती नहीं करते, पूरा लॉन्ग क्वेश्चन नहीं लिखना, लॉन्ग क्वेश्चन आपके पास लिखने के लिए आएगा नहीं, इतना कथा सी रामायण लिखने के लिए नहीं आ रहा। लॉन्ग क्वेश्चन के चार टुकड़े कर दिए उसने, चार टुकड़े कर दिए, एक एक पार्ट का अलग अलग आंसर पूछ रहा है, तो एक एक पार्ट का आंसर दीजिए। पहले एक पार्ट का आंसर दे दिया, क्या आंसर दे दिया, एक्स की वैल्यू बता दीजिए जिससे कि रेवेन्यू मैक्सिमम हो जाए, हमने बता दिया। आगे आपसे कह रहा है find the maximum revenue collected by the company, company ने रेवेन्यू कलेक्ट करा कितना, तो आपको ये पता चल गया है कि एक्स इक्वल टू हंड्रेड पर मैक्सिमम रेवेन्यू आएगा, तो रेवेन्यू होगा कितना, तो आपको अब आर हंड्रेड की वैल्यू निकालनी है, यानी कि इस वाले फंक्शन में, इस वाले फंक्शन में आप आर इक्वल टू हंड्रेड लिख दो, लिखो कितना आएगा, लिख देंगे तो जी हो जाएगा वन थाउजेंड माइनस हंड्रेड लिख देंगे तो ये कितना हो जाएगा फाइव हंड्रेड, और हंड्रेड लिख देंगे यहाँ पर तो कितने बजे पाँच सौ, अंदर पाँच सौ बचेंगे, दो जीरो लगा दो, इतना सारा रेवेन्यू कलेक्ट होगा। समझ में नहीं आया बताइए, अरे बोलिए पचास हज़ार रुपये कलेक्ट हो जाएंगे ना। अब आगे ये कितने पार्ट हो गए, दो पार्ट हो गए, दो ही पार्ट, सेकंड, दो ही पार्ट पूछे थे। अब थर्ड वाला पार्ट और है एक चॉइस वाला और वाला पार्ट। अब ये जो और वाला पार्ट है उसमें इसने क्या पूछा है, find the number of car rented per day if x equal to seventy five. अगर मैं x equal to seventy five कर दूं X equal to seventy five कर दूँ तो कितनी कारें डेली किराए पर हो जाएँगी, यानी कि हम पचास सेवेंटी फाइव रुपीज़ का किराया मांगे तो कितनी कार किराए पर उठेंगी। उसका तो सीधा सीधा फॉर्मूला था जी, क्वेश्चन में ही दिया हुआ है जरा। एक्स की वैल्यू आपको पता होनी चाहिए, उतनी कार कितनी, thousand minus five x, thousand minus five x, thousand minus five x, तो one thousand minus five x का मतलब कितना, सेवेंटी फाइव। निकाल लेंगे इसको, आंसर आ जाएगा। कितना आ जाएगा, आ, कितने हो गए बताओ, ये आ जाएगा आपका सिक्स हंड्रेड ट्वेंटी फाइव। नहीं आया समझ में? अरे बोलो यार। तो <clears throat> चलिए आगे चलते हैं, आगे वाले क्वेश्चन की तरफ। ये क्वेश्चन काफ़ी अच्छा है और इसकी शक्ल देख के अगर आपको कुछ याद आ रहा हो तो याद करिए। इसकी शक्ल देख के आपको कुछ याद आ रहा है? क्या याद आ रहा है बताओ। ये क्वेश्चन मैंने एक बार टेस्ट में दिया था, याद आ रहा है कि नहीं आ रहा बताइए। ऊपर तो कुछ नहीं है, read the passage and answer the questions, वो तो ठीक है। तो the temperature of a person during the intestinal illness is given by, पेट में तबीयत खराब है उसकी, पेट में कुछ प्रॉब्लम है, तो उसका जो टेम्परेचर है वो इस फंक्शन से दिया गया है। This is the function. आ गया कि नहीं आ गया? एम बीइंग कांस्टेंट, इसमें एम तो कांस्टेंट है, F X is the temperature, F X temperature है in degree Fahrenheit at X days. X days में आपका टेम्परेचर बॉडी का कितना है, एक्स का मतलब वन, वन का मतलब एक दिन में आपका टेम्परेचर कितना था, एक्स की वैल्यू टू पुट कर देंगे इसमें, तो आपको ये पता चल जाएगा कि सेकंड डे आपकी बॉडी का क्या टेम्परेचर था। एक्स के प्लेस पर थ्री पुट कर देंगे तो ये पता चल जाएगा कि थर्ड डे आपकी बॉडी का क्या टेम्परेचर था। ठीक है कि नहीं ठीक है, डिग्री फ़ारेनहाइट में आएगा आंसर आपका। अब आगे बढ़िए, <clears throat> आगे चलते हैं। आगे लिखा हुआ है if the function differentiable, is the function differentiable in the interval zero to twelve, justify your answer. क्या ये फंक्शन डिफरेंशिएबल है? यस लिख दीजिए इसमें डायरेक्ट ही, इसमें सोचने की जरूरत नहीं है क्योंकि this is the polynomial function, ये पॉलिनोमियल ही तो है, polynomial function is everywhere differentiable. आगे कि नहीं आगे बताइए। तो ये पॉलिनोमियल फंक्शन इसलिए डिफरेंशिएबल हो गया। अब आगे की बात सुनिए, आगे की बात क्या कह रहा था वो, सेकंड बात, if if six is the critical point, six is the critical point of the function, then find the value of the constant. तब इस कांस्टेंट की वैल्यू निकालिए आप। समझ में आ गया कि नहीं आ गया बताइए। इस कांस्टेंट की क्या निकालिए, वैल्यू, बोलो यार। तो क्रिटिकल पॉइंट है, क्रिटिकल पॉइंट कैसे निकालते हैं? अरे f dash x equal to zero लिख के क्रिटिकल पॉइंट निकालते हैं। आ गया कि नहीं आ गया? तो सबसे पहले आपको एफ डैश एक्स निकालना पड़ेगा। तो पहले आप एफ एक्स लिखिए यहाँ पे, एफ एक्स कितना था, एफ एक्स बताइए, ये रहा एफ एक्स, ये है ना, माइनस का वन अपॉन टेन, माइनस का one upon ten x square plus m x plus four ninety three upon fifty. तो लिख दिया जरा यहाँ पर एफ एक्स कितना था बताइए, minus one upon ten x square plus m x plus four ninety three upon fifty, इसमें एक्स की वैल्यू कितनी है, जीरो या जीरो से तो बड़ी है और बारह से छोटी है। आ गया कि नहीं आ गया बताइए। तो अब क्या करना है इसका, अब देखते जाइए ज़रा। इसने बोला था कि आपका जो एफ एक्स है, पहले आप एक काम करिए इसको ज़रा सही तरीके से लिख दो, इतनी बड़ी बड़ी वैल्यूज़ को आपको सॉल्व करना पड़ेगा, है ना। तो आप एक काम करिए इसको पॉइंट में लिख दो, तो ये माइनस का zero point one x square आ जाएगा, ये प्लस का एम एक्स हो जाएगा और ये हो जाएगा ninety eight point six, ninety eight point six ही तो होगा। अरे जहाँ पॉइंट लगाओ एक जीरो को हटा के ऐसे करके, है ना, पाँच से डिवाइड कर दो, फाइव नाइन जा फोर्टी फाइव, एट जा फिर सिक्स जा, आ गया कि नहीं आ गया? तो यही तो आ जाएगा बच्चों, यही आ जाएगा कि नहीं आ जाएगा बताइए। तो अब इसके आगे क्या करना है वो देखिए ज़रा। आगे कह रहा था कि इसका क्रिटिकल पॉइंट सिक्स है, आपको एम की वैल्यू निकालनी है। तो पहले एफ डैश एक्स बताओ, एफ डैश एक्स कितना निकलेगा, माइनस इसका इसका मल्टीप्लाई करेंगे तो zero point two x plus का एम, यही तो निकलेगा। अब क्रिटिकल पॉइंट सिक्स है, क्रिटिकल पॉइंट सिक्स है तो यहाँ पर लिख देंगे एक पॉइंट आपको दिया हुआ है क्रिटिकल पॉइंट, एक आपको दिया हुआ है सिक्स, तो इसका मतलब ये हुआ कि एफ डैश सिक्स की वैल्यू ज़ीरो होगी, क्योंकि इसका क्रिटिकल पॉइंट है। बोलो होगी कि नहीं होगी? होगी ना। तो सिक्स लिख दो यहाँ पे, सिक्स लिख देंगे तो कितना हो जाएगा, माइनस का one point two plus m is equal to zero. तो एम की वैल्यू कितनी आगे बता दीजिए, वन पॉइंट टू। एक एक पार्ट का आंसर देते जाइए उसका, एक पार्ट का आंसर हो गया, दो पार्ट का आंसर हो गया, ये हमने आंसर दे ही दिया यहीं पे, ये हमने आंसर निकाल ही दिया। अब ये आपसे कह रहा है find the interval in which the function is strictly increasing decreasing. आपको अब इसी फंक्शन का इंक्रीजिंग का और डिक्रीजिंग का इंटरवल और निकालना है। तो इंक्रीजिंग और डिक्रीजिंग का इंटरवल कैसे निकलेगा जी, थर्ड पार्ट कर रहा हूँ मैं अब, है ना। इंक्रीजिंग का और डिक्रीजिंग का इंटरवल कैसे निकलेगा बताइए, कैसे निकलेगा बताइए। इंक्रीजिंग डिक्रीजिंग का इंटरवल निकालने के लिए हम सबसे पहले क्या निकालते हैं, क्रिटिकल पॉइंट निकालते हैं। क्रिटिकल पॉइंट क्या है हमारा, सिक्स है। अरे बोलो क्रिटिकल पॉइंट तो सिक्स है ना, एक ही क्रिटिकल पॉइंट तो था। अरे यार ये रहा f dash x equal to zero लिखो इसमें, ये तो एफ डैश एक्स है आपका, इसमें f dash x equal to zero लिख देंगे तो ये आ जाएगा आपके पास zero point two x plus का m is equal to zero minus का, है ना। और एम की वैल्यू आपके पास कितनी है, एम की वैल्यू कितनी है बोलो, सिक्स थी क्वेश्चन में दे रखी थी, तो यहाँ से जब एक्स निकालेंगे तो सिक्स ही तो निकलेगा। अरे बोलो यार समझ में नहीं आया। एम की वैल्यू, सॉरी एम की वैल्यू ये one point two one, M की वैल्यू तो वन पॉइंट टू हमने निकाल ली है ना, तो निकालेंगे तो इसमें एक्स की वैल्यू सिक्स निकल जाएगी ना, एक ही क्रिटिकल पॉइंट निकला। तो नंबर लाइन के हिसाब से अगर आप देखेंगे, आप चाहें तो टेबल भी बना सकते हैं, मैंने टेबल बनाना भी सिखाया था, ऐसे भी सिखाया था, वैसे भी सिखाया था, दोनों तरीके से सिखाया था। मान लीजिए यहाँ पर एक्स इक्वल टू सिक्स है आपका, तो दो टुकड़े हो जाएंगे नंबर लाइन के, एक इधर की तरफ और एक इधर की तरफ, ऐसे तो दो टुकड़े हो जाएंगे, हो जाएंगे नहीं हो जाएंगे। ये प्लस का रीजन हो गया, ये माइनस का हो गया, ये इंक्रीजिंग का हो गया, ये डिक्रीजिंग का हो गया, आ गया कि नहीं आ गया। तो आप ये मत करना गलती से कि माइनस इन्फानाइट से सिक्स डिक्रीजिंग और सिक्स से इन्फानाइट इंक्रीजिंग है, गलत है। उसने क्वेश्चन की आपको औकात दे दी, औकात का मतलब उसका पूरा की पूरा एक रेंज दे दिया है जीरो से लेके ट्वेल्व। कितना रेंज दे दिया बताइए, जीरो से लेके यहाँ तक ट्वेल्व तक, इतनी वैल्यूज हैं हमारे पास, है ना। तो इंक्रीजिंग का इंटरवल कितना हुआ, इंक्रीजिंग का जो इंटरवल आएगा वो सिक्स से इन्फानाइट आएगा, आ गया कि नहीं आ गया। और डिक्रीजिंग का जो आएगा वो कितना आएगा, ये आएगा जीरो से लेके सिक्स तक, आ गया कि नहीं आ गया ये, ठीक है ना। हमने ये क्यों बनाया, क्योंकि उसने दिया हुआ है कि x is zero to twelve, x की वैल्यू जीरो और ट्वेल्व के बीच में है, इससे आगे पीछे नहीं है कुछ भी, नहीं आया समझ में, ठीक है ना। तो ये आ गया। अब और वाला पार्ट और देख लो एक, ये और वाला पार्ट था एक, वो और देखिए, है ना, और वाला जो पार्ट था वो और देख लीजिए फटाफट से। और वाला पार्ट कितना हो गया देखिए जरा ध्यान से, और वाला पार्ट पहले पढ़ना पड़ेगा। इसमें लिखा है find the point of local maximum local minimum if any, मतलब लोकल मैक्सिमम लोकल मिनिमम के पॉइंट्स निकालने हैं in the interval zero to twelve, zero से लेकर ट्वेल्व तक के बीच में लोकल मैक्सिमम लोकल मिनिमम के पॉइंट निकालने हैं। वो सिक्स आ गया था आपका, है ना। As the points of the absolute maximum और एब्सोल्यूट मिनिमम वैल्यूज भी निकालने हैं इसी इंटरवल में। Also find the corresponding local maximum and local minimum absolute maximum absolute minimum values of the function. आ गया कि नहीं आ गया? तो करिए, है ना। तो सबसे पहले क्या करेंगे बताइए, सबसे पहले क्या करेंगे बताइए। यहाँ पर आपका एफ एक्स क्या था, पहले एफ एक्स लिख लिया, थर्ड वाला पार्ट कर रहा हूँ और वाला, थर्ड वाला पार्ट कर रहा हूँ और वाला, है ना। आपका जो एफ एक्स था वो कितना था, एफ एक्स लिखिए पहले, कितना था, माइनस का zero point one x square plus का एम एक्स प्लस का नाइन्टी एट पॉइंट सिक्स था, यही तो था, नाइन्टी एट पॉइंट सिक्स था, है ना। एफ डैश एक्स कितना निकाला हमने, एफ डैश एक्स करिए जरा, इसका कितना आएगा, माइनस का zero point two x plus का एम, यही तो आ गया, आ गया कि नहीं आ गया, अरे बोलो। तो क्रिटिकल पॉइंट निकालने के लिए एम की वैल्यू आपने निकाल रखी थी, एम कितना था वन पॉइंट टू, एम कितना था माइनस का zero point two x plus का वन पॉइंट टू, यही तो था। तो मैक्सिमम और मिनिमम वैल्यू निकालने के लिए हम क्या करते थे, क्रिटिकल पॉइंट निकालने के लिए इसको जीरो लिखते थे। तो यहाँ से एक्स की वैल्यू कितनी निकलेगी, अभी निकाला था यार ऊपर सिक्स निकलेगी, बोलते क्यों नहीं हो, एक्स इक्वल टू सिक्स आ जाएगा ना, बोलते क्यों नहीं है, एक्स इक्वल टू सिक्स आ जाएगा, इतना आ गया। अब इतना आने के बाद हमें क्या करना है, डबल डैश एक्स निकालना है, F double dash x, F double dash x कितना निकलेगा बताइए, इसको दोबारा से डिफ्रेंशिएट करिए, माइनस का जीरो पॉइंट टू, यही तो आ गया। अब एफ डबल डैश सिक्स लिखेंगे तो आपका माइनस का जीरो पॉइंट टू आएगा और ये नेगेटिव आएगा, और नेगेटिव आएगा तो ये प्रूफ हो जाएगा कि ये मैक्सिमम वैल्यू का पॉइंट है। आ गया कि नहीं आ गया। और मैक्सिमम वैल्यू का जो पॉइंट है तो सिक्स आपका उसी इंटरवल में आ रहा है, जीरो से लेकर ट्वेल्व तक आ रहा है कि नहीं आ रहा है। तो absolute maximum absolute minimum values भी पूछी थी उसने, तो इसका मतलब ये हुआ कि आपके पास जो एक्स की वैल्यूज़ आई हैं वो ज़ीरो हुई है, सिक्स हुई है और ट्वेल्व हुई है, यही तो हुई है। तो अब आप इस फंक्शन में वैल्यू पुट कर करके निकालो भाई साहब, कौन सा फंक्शन है हमारा, ये वाला, ठीक है ना। एफ ज़ीरो निकालो, ज़ीरो निकालना तो बहुत ईजी है, जीरो लिख देंगे, ये पूरे सब कुछ जीरो हो जाएगा, केवल नाइन्टी एट पॉइंट सिक्स बचेगा, नाइन्टी एट पॉइंट सिक्स बचेगा, बोलो, है ना। अब एफ सिक्स निकालना है आपको, एफ सिक्स निकालो, इस पूरे में सिक्स पुट कर दो, वन हंड्रेड टू पॉइंट टू आएगा निकालना। और फिर एफ ट्वेल्व निकालिए, एफ ट्वेल्व निकालेंगे, इस पूरे में ट्वेल्व पुट कर देंगे तब भी नाइन्टी एट पॉइंट सिक्स आएगा, नाइन्टी एट पॉइंट सिक्स। तो इसका मतलब x equal to six is the point of absolute maximum value and absolute maximum value is one hundred two point two. आगे लिखेंगे x is equal to zero and twelve are the points of absolute minimum value and the minimum value at these points are ninety eight point six. एक कंप्लीट सेंटेंस लिखते हैं जिससे कोई पता चले कि हमने पूरा का पूरा सेंटेंस ढंग से लिखा है, तभी तो आपको चार नंबर देगा। इतना बड़ा क्वेश्चन है भाई, आ गया कि नहीं आ गया बताइए। अब यहाँ से आगे ये मैं कुछ क्वेश्चंस आपको दे रहा हूँ सेल्फ प्रैक्टिस के लिए, है ना। सेल्फ प्रैक्टिस के लिए इनको करना, नहीं आएंगे तो मुझे बताना, फिर ये क्वेश्चन भी मैं आपको दोबारा से बताता हूँ। क्वेश्चन नंबर वन, वीडियो को पॉज करते जाइए, क्वेश्चंस को देखते जाइए।
समझ में आ रहा है सबको? समझ में आता जा रहा है ना? समझ में आता जा रहा है ना? ये हो गया। और this is number two, number two आ गया, this is number two. तो नंबर टू है ये। अब सेकंड वाला क्वेश्चन ऐसे होगा, तो सेकंड वाला क्वेश्चन जब ऐसे होगा तो इसको भी आगे देखते जाइए। दो पार्ट थे, दोनों पार्ट हो गए, है ना। करना इनको नहीं आया तो मुझे बताइए, फिर मैं सॉल्व करता हूँ, ठीक है। और this is question number three, this is question number three. इसको इतना नोट करिए पहले, ठीक है कि नहीं? ठीक है, इतना नोट करिए। और इसको नोट करने के बाद these are the questions जो इसके बेस पर इसने हमसे पूछे, ठीक है। देखिए ज़रा, सबको आते जा रहे हैं, पक्का आते जा रहे हैं। बहुत अच्छे क्वेश्चन है, बहुत इम्पोर्टेंट, और इनको छोड़ मत देना बस, किसी भी हाल में कर देना, ठीक है। ये है आपका पूरा क्वेश्चन, देख लीजिए इसको, बहुत अच्छे क्वेश्चन है, very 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 most important questions. इसके आगे ये अनिल, क्वेश्चन नंबर कौन सा है? फोर्थ होगा, यस फोर्थ होगा, fourth, this is the fourth question, ठीक है। फोर्थ क्वेश्चन दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है सबको? दिख रहा है। आगे बढ़ते हैं, these are the parts, सारे के सारे वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं ये, ठीक है। और this is the next question, question number five. कोई भी क्वेश्चन कम नहीं है, सब एक से बढ़कर एक हैं, पक्का एग्जाम में ये ही आएँगे, ओके। देखिए आ रहा है कि नहीं आ रहा है? आ रहा है सबको? चलिए, very very all the best, very very all the best बच्चों, गुड नाइट।